नमस्कार किसान भाइयों, देसी मुर्गी पालन में आप सभी का स्वागत है। आज हम इंटीग्रेटेड देसी मुर्गी पालन के बारे में बातचीत करेंगे। जिन किसान भाइयों के पास दूसरा व्यवसाय है जिसमें डेयरी व्यवसाय होगा या बकरी पालन होगा, तो ऐसे किसान भाई उसी में अपना देसी मुर्गी पालन शुरू कर सकते हैं। आपको यह देखना है कि यह शुरुआत करते समय तकरीबन 50 मुर्गियों से आप शुरुआत कर सकते हैं और यह शुरू करते समय आपको चूज़े लेने की ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी फार्मर से रेडी बर्ड्स ले सकते हैं और ये रेडी बर्ड्स लेके आप अपने डेयरी फार्मिंग या गोट फार्मिंग में इन बर्ड्स को रख सकते हैं। इस वीडियो में भी आप देख पाएंगे कि यहाँ पर डेयरी फार्म है और इस डेयरी फार्म में तकरीबन 50 रेडी बर्ड्स लेकर इन्होंने यह बैच शुरू की है। इसमें फ़ायदा यह होता है कि देसी मुर्गी पालन में जो सबसे महत्वपूर्ण लगने वाला खर्च होता है फीड का, वह 100% कम हो जाता है, क्योंकि आपको पता है कि देसी मुर्गियां जो है यह गोबर जो है बड़े चाव से खाती है और उसी तरह डेयरी फार्मिंग या गोट फार्मिंग में आपको चारे का वेस्ट यानी फोडर वेस्ट मिलता है, काफ़ी सारा वेस्ट जो है उसी फार्म में मिलता है। तो देसी मुर्गियां जो है अपनी पूरी फीडिंग की उनकी जो रिक्वायरमेंट रहती है वो वहीं से पूरी करती है और उसी तरह उस फार्म में जो काफ़ी सारे कीटक रहते हैं छोटे-छोटे, वह भी उनका एक प्रोटीनस फीड रहता है। तो इस तरह अगर आपके पास कोई दूसरा फार्म है तो आप उसमें रेडी बर्ड्स, रेडी बर्ड्स यानी जिन बर्ड्स का वज़न तकरीबन 1 किलो का है, ऐसे रेडी देसी बर्ड्स लेके आप उस फार्म में छोड़ सकते हैं। आपको यह देखना है कि इनके रहने के लिए आपको एक छोटा फार्म बनाना है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि एक फ्लोटिंग फार्म इन्होंने बनाया हुआ है, जो कि रात के समय में मुर्गियाँ जो है इस फार्म के अंदर रहती है और दिन भर देखा जाए तो इसी फार्म में यह मुर्गियाँ पूरी खुली छोड़ी जाती है ताकि उनका फीडिंग का खर्च जो है वह जीरो कर सके हम। और दिन भर इन्हें इतना सारा काफ़ी मटेरियल मिलता है जिसमें फोडर से वेजिटेबल प्रोटीन मिलते हैं और उसी तरह छोटे कीटक होते हैं उससे एनिमल प्रोटीन मिलते हैं और इन इससे इनकी पूरी फीडिंग की जो रिक्वायरमेंट है वो पूर्ण होती है। तो जल्द ही आप अपना इनकम अगर अपने डेयरी गोट फार्म में बढ़ाना चाहते हैं तो उसमें पोल्ट्री का इंटीग्रेशन करें और हम इसे इंटीग्रेटेड देसी मुर्गी पालन बोलेंगे। इससे काफ़ी अच्छा फ़ायदा जो है अंडा उत्पादन का मिल सकता है और उसी तरह चिकन पर्पज़ के लिए भी अपने बर्ड आप इस फार्म से सेल कर सकते हैं। तो आप इसका फ़ायदा लीजिए। हम यहाँ पर रुकते हैं। धन्यवाद।